जो विखे भी सांटा क्लॉस इस साल क्रिसमस पार्टि पर बचो को आपकी तरफ से कभी ना खुत्म होने वाली आइसलिन का नल फिर कभी ना खुत्म ओने वाली केकी दुकान और चोक्लेट्स के बारिश के बारे में भी बता दिया है अरे वा बालवीर, फिर तो ये क्रिस्पस बच्चों के लिए एकदम खास होगा हाँ, और ऐसा जशन कभी नहीं हुआ होगा ना बालवीर गालपरी, अभी बच्चों के उपहार बनने में और कितना समय है बस कुछी देर में बच्चों के सारे उपहार तयार हो जाएंगे ठीक है पालवीर, क्या बन रहे सिर्फ तोफे इस बार बच्चों के लिए क्या नहीं बन रहे चॉकलेट्स इस बार बच्चों के लिए नहीं अरे डुबा-डुबा... आपको पता नहीं... इस बार हम बच्छों के लिए चॉकलेट्स तो बना ही नहीं रहे... क्या... अब इस बार चॉकलेट्स नहीं बना रहे — लेकिन... लेकिन नटकट्ट परी... बिना चॉकलेट्स के तो बच्चो का क्रिश्मस सदूरा ही रह जाएगा हां आपको पता है ना बच्चो को सबसे ज़्यादा चॉकलेट्स ही पसंद है हां बालवी यह तो है और हमारे भी मतलब जब तक नहीं खाएंगे हम चॉकलेट्स नहीं आएंगे हमारे चेहरे पर पूरी खुशी परियोग आप चॉकलेट्स बनना कैसे बूल सकती है अब हम क्या करेंगे बच्चो को क्रिसपल पे चॉकलेट्स मिलेंगी भी और चॉकलेट्स बनेंगे भी हिंा चॉकलेट्स कहां बंढ रही है चोकलेट में चॉकुलेट्ञ लोंक हाँ कि इस पहले वे इस चॉकलेट लोक के बारे सुना ही नई उधर हाँ चॉकलेट बना था कौन है बालवीर, चॉकलेट लोग में एक चॉकलेट अंकल है, जो बच्छा लोग के लिए बहुत सारी चॉकलेट बनाते हैं चॉकलेट अंकल? आउग की बाते सुनकर तो मेरा भी मन कर रहा है चॉकलेट लोग में जाने का चॉकलेट लोग है यह ऐसा बालवीर के वाहाँ जाने का मन हो जाए और उस चॉकलेट लोग के सबसे अच्छी बात यह है चॉकलेट अंकल की चॉकलेट बनाने वाली फैक्टरी जिसमें अनगिनत बच्छे लोग के लिए स्वादिश चॉकलेट बंती ही रहती है सुनकर ये सब आ गया मेरे मूँ में पानी तो अपना मूँ बंद रखो डुबाडुबाइ क्योंकि वो चोकलेट्स बच्चों के लिए है तुम्हारे लिए नहीं हाँ बालवी इस बार बच्चों के लिए इतनी स्वादिश चोकलेट्स बनेंगी कि उनका स्वाद बच्चे कभी नहीं भूल पाएंगे हाँ वाह बच्चों की खुशी के लिए चोकलेट बनायी जा रहे है मेरे प्यारे बालवी और भुली पर्ली चॉकलेट लोग ये चॉकलेट बच्चों को खुशिया नहीं, बलकि गम देंगी. ये है मेरे करम, कभे खुशी, कभे गम. कभे खुशी, कभे गम. अब देखना बुराई के कैसे सुर्बजा की गुने. ये बल्लो पे कितना बड़ा लेल्लू है ना. कल हमारे स्कूल में क्रिस्मस की पाटी है. जहां आइस क्रीम, पीजा, बर्गर, जूस और स्पेशली सांटा क्लाउस होंगे. लेकिन ये सब छोड़के, वो जा रहा है अपने चाचा के यहां. लेकिन महर, तुझे तो पता है ना, कि बल्लो अपने चाचा की हर एक बात चुमता है. इसलिए, बल्लो के चाचा बल्लो को जब भी बुरता है, बल्लो को जाना पड़ता है. वो तो है. पर महर तू ये सब चुड़ और जल्दी से घड़ी में साथ बज़े का अलाम लगा दे क्यों बढ़ने के लिए नाई नाशने के लिए तू सही सही बता बढ़ना पीट दूंगी कीसे इस घड़ी को अग्तर सिस में पीट दूँगी अरे मेर इतना गुस्ता क्यों करती है तू बूल गई हमें सुबा उद्टे ही पापा के पर जान है और उनसे पाटी की परमिशन लेनी है है ना अरे हाँ मैं तो भूल गई थी पापा का मोट सुबा सुबा कितना फ्रेश होगा ना उमें डारते गए ले सॉरी जोक था माना तू ना एक बात कान खोल के सुन ले इस पाटी के बारे में न कोई जोक नहीं समझा इसे लिए इससे पहले कि पापा का सुबा सुबा मोट खराब हो जाए हम उससे पहले इस पेपर पे साइंग कर वा लें ओक्के हम और वैसे ही भी महर कल तो लास्ट है स्कूल में पर्मिशन लेटर देने का और अगर कल पापा इस पर्मिशन लेटर पे साइंग किये बिना ऑफिशे ले गए तो तो गड़बर हो जाएगी माना एक बात बताओं तो यह सब खराब बात है ना मत किया कर परना सच मुछ में ना मैं तुझे पीट दूँगा चले अब तो सोजा और मैं भी सोजाती हूँ देख क्रिस्मस बाटी के सपने गुड़ नाइट गुड़ मानिंग मतलब महर हमारी मॉनिंग शुबो निठी इसलिए गुड़ मॉनिंग होनी चाहिए नहीं मानाव होगी जरूर होगी क्योंकि कल हमारे पार्टी में होंगे सैंडा क्लास बालवीर और हम सब बच्चे गुड़ नाइट गुड़ नाइट तौबा तबभा तौबा तौबा या हे कहा हो तौबा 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 अरे हूँ मैं यहान एक तकलीपाद को छलपरी, नहीं देखा जाता कि आपसे, कि खाओ मैं कुछ आपके थपड़ों की सुबाद नहीं, मैं तो चाहती हूँ कि तुम जो भी खाओ, मुंबजेदार क्या, थपड़? नहीं, तुम्हारा खाना, और इसलिए मैं तुम्हारे खाने को और ज़्यादा स्वादिष्ट बनाने के लिए, चूरन लाइए ये लो, खाओ इसे नहीं, है नहीं बरोसा मुझे आपपे क्या कहा? नहीं चाहिए मुझे एक खाना पर दीजी आपका ये स्वादिष्ट खाना बनाने वाला चूरन इस पर दीजी हाँ, हाँ, क्या फर्फड़ता है धुन अच्छी होनी चाहिए फिर चाहिए उसे तुम गाओ या मैं खाओ? खाओ ये कार फालतू आपका ये चूरन कुछ भरक नहीं पड़ा इसके स्वाद में तो इससे स्वाद आएगा तौबा तौबा बहुत स्वाद आएगा लेकिन तुम्हे नहीं मुझे चलपरी अरे होग क्या गया ये मुझे अरे हुआ कैसे मही इतना छोटा चलपरी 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 अरे सुन रही होना आप मुझे अरे हुआ चलपरी अरे परी भायंकर समझाया इस चलपरी को देखिए क्या किया है मेरा हाल इस चलपरी ने देखा भायंकर परी मेरे जादूई चूरन का कमाल बस अब मैं जादूई चूरन क्रिसमस में बटने वाले चॉकलेट्स में विलाँगी और जैसे ही सेंटा क्लॉस वो चॉकलेट्स बच्चों में बाटेंगे बच्चे वो चॉकलेट्स खाकर बिलकुल तौबा तौबा की तरह छोते छोते हो जाएग और बच्चों की क्रिसमस पाटी बन जाएगी बुस्ती बट पाटी शाबाज जल परी शाबाज अब देखना भैंकर परी इस बार जीत की बासुरी बुराई ही बजाएगी और सचाई उसकी धुन पर नाचेगी हुnen परे र estasफ बस्ता पर की बच्चों की म जार ऱाबाभ exits हुई पड्या राब जार मानव! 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 वेर! मानव! मानव, वेर के रिखे रिखे रिखे? लेके नहीं! मुझे तो इन्हें उठाना पड़ेगा क्योंकि अगर यह लोग सोती रह गए तो फिर मोटा भाई को मक्खन का लगाएगा और अगर मोटा भाई को मक्खन नहीं लगाया तो फिर यह दोनों क्रिस्मस पार्टी में कैसे जाएगे? अरे यहाँ, जोटाना पड़ेगा! मानव! नहीं, नहीं! मैं इननों को सोने जेता हम यह दोनों जरूर क्रिस्मस पार्टी का सपना देख रहोंगे मैं इनका सपना नहीं तोड़ूंगा मुझे ही कुछ करना पड़ेगा सेंटेकलोज जी, सेंटेकलोज जी मैं मानव महर का चाचू, राकी चाचू मैं इन दोनों की तरफ से मोटा भाई को मखल लगाने जा रहों आप प्लीज मेरी मदद करना वो क्या है ना इस समय आप देख रहों ना मानव महर दोनों बहुत गहरी नीम में सो रहे हैं वो आप ही कही सपना देख रहोंगे, Christmas party वाला वैसे भी इननों को आपकी Christmas party में आने का बहुत मान है प्लीज मेरी हल्क परना वैसे भी मोटा भाई को मखल लगाने में बहुत मुसाएगा लो, कर लिए मैंने तयार, बच्चों के Christmas के उभार कर लो आप कुछ भी, लेकिन मिलेगी आपको बालविर से हार ही चब तौपा तौपा भयंकर परी, मेरे ये बनाई हुई चॉकलेट खाकर बच्चे हमेशा के लिए इतने छोटे हो जाएंगे के वो बालवीर बालवीर चिलाएंगे तो सही लेकिन बालवीर तक उनकी आवास पहुचेगी ही नहीं शाबाज चलपरी, शाबाज बस अब मुझे अपनी बनाई हुई ये बच्चो को छोटा करूच चॉकलेट का परिक्षन करना पड़ेगा का पालम ॐ क्या कहता में गोबा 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 तौबा तौबा अधराओ और इस चोक्रेट को चको अधर चॉकलिट चाहूँ अधर एक सब और बोला नहीं तो जितना कद बचा है बैंटना भी नहीं देगा तुमारे पास उमारा नामे तुभा-थुभा जौफ छाँ फू मैं तो बेसूरा इसलिए हैं पसंद मुझे बेषवाद चीज़े काम कीछिया यह श्वादिश चोकलेट दीजिए मेरे प्यारे दोस्त गुबा गुबा को खाने को वह दगड़दूम दगड़दूम नहीं में चलपरी वह दोनों चोक्लेट मैं मैरे आजीज दोस्त तोबा तOUबा को दीजिये तावबा तावबा जेलो जाए हो जाए कुछ भी हाँ लगवादावा दावादावा यह बड़ी भैंकार धे यह चलपरी बड़ी चालाक अरे खाके यह चौकलिट्स हो जाओगा जोटा और पर करके आपको भी जोटा आप इस भ्यानक लोको कर लेगी कबसे मैं दावा दावा अपरे बेंकर ऐले आपरे एक खाग आपरे मुआ आपकों मतोगोड़गा चीली को ठोड़गा थेरे उपर आपरक आपरे हुआ है कितनी कड़वी चॉकलेट पनाई है अरे कहते है इसे चॉकलेट अरे इसके आगे तो कड़वा नीव भी मीठा लगे ठीक है ठीक है मैंने जान पुछकर ये कड़वी चॉकलेट नहीं बनाई है बलकि मैंने तो ये चॉकलेट भयानक लोकी मिठी से बनाई है हो सकता है इसलिए कड़वी हो गई हो अरे बुराई के जमिन से निकलेगी तो बुरी चीजी होगी ना और होगा आपका भी बुरा हाल नहीं तौबा तौबा छल परी के सुर आज तक कभी कड़वे और बेसुरे नहीं लगे हैं और ना ही चलने कभी हारने वाला संगीत सीखा है अब मैं चॉकलेट बनाऊंगी चॉकलेट लोग की मिठी से और इसके साथ ही मिल जाएगा बच्छों का क्रिस्मस का जश्नभी बिठी में पिर ऐसे बचेंगे बच्छे चोटे होने से अ तौबा तौबा गोबा गोबा चलो चॉकलेट लोग चले चलो इस बार सचाई कुछने टेके की बुराई के और जीत हमारी होगी मानव मैं अरे नहीं तोभी ये लुक्सोरे मैं अभी इने उठा देता हूं बन को बताता हूं कि मैंने इनका काम कर दिया मानव मानव उटो महर महर उटो मानव ये अलाम बज़रा है तो बंद कर दे मैं तो मुझे मार क्यो रही हो रोखी चाचो आप या क्या खर रहे हो सौरी मुझे लगा आप आलाम हो इसलिए मैंन आपको बंद कर दिया मैं क्या बॉल रहि वानव मतलब मुझे लगा क्या आप आलाम हो इसलिए मैंने गड़ी को बंद कर दिया लिए न कोई बत नी, मुझे तो वैसे ही तुमनों को उठाना था ना ओ नो, मानव, आठ बच गए हाथ तो उसमें कौन सी नहीं बात है आठ ते रोज बचते हैं, और भी दो दो बार मानव, आठ रोज बचते हैं, यह मुझे भी पता है लेकिन आज का आठ बचना बहुत इंपोर्टिंट है क्यों? क्योंकि मानव, हमें आज पापा को मखण लगाना था, मखण अरे हाँ मैर, अब तो हमें देर हो गया, अब हम क्या करेंगे? क्या होगा? क्योंकि मैंने तुमनों के काम कर दिया है सच्ची? हाँ हाँ सच्ची आज सुबा उटते ही मैंने अच्ची तरीके से मोटा भाई को मक्कल लगाया है अज आपकी वज़े से पापा हमें पाठी में जाने के लिए अलाओ कर दिये तुम लोगों ने कहा था कि मोटा भाई को मक्कल लगा दिया लेकिन अब तुम लोग पाठी में जाओगे या नहीं जाओगे वो तो उनके उटने के बाद बने चलीगा ना उटने के बाद? उटने के बाद का क्या मतलब है? हाँ क्योंकि अभी तो मोटा भाई सो रहे ना पापा सो रहे है तो फिर रोकी चैचू पापा जब सो रहे थे तो आप उनको मखन केसे लगाए हाँ मैंने मोटा भाई को बड़े अच्छी तरगे से मखन लगाया माँ भाई माँ झाल झाल